नमस्कार, स्टार्ट करते हैं हमारी थर्ड वीडियो, तो अभी तक जो लास्ट वीडियो में मैंने आपको पढ़ाया था, शायद से सब को याद होगा कि क्या हमने पढ़ा था, हमने एक्च्वल में पढ़ा था कि हमें कैसे कैलकुलेट करना है, कैसे हमें एक्वेशन को सॉल करना है, हमने दो तरह की एक्वेशन सीखी थी, linear equation in two variables, x और y की वेल्यू कैसे कैलकुलेट करते हैं, और the second part was the quadratic equation, yes or no, quadratic equation में मैंने आपको तीन मेतर्स बताये थे, अलग लग, और कुछ homework भी आपको दिया था, hope कि आपने वो homework कर लिया होगा, अगर उस homework में कोई भी तो आप मुझे सीथा-सीथा WhatsApp कर सकते हो, ठीक ना, और WhatsApp नमबर में यहाँ पर शेयर कर रहा हो अपना, it is 75073722, ठीक ना, जब यह PDF में आपको send करूँगा, तो यह PDF में ही आ जाएगा, तो इस नमबर को आप not कर लो, इसके ओपर आप मुझे message कर सकते हो, आपका solution आपको दे ठीक ना, आगे बढ़ें फिर, चलो फिर, तो ट्रिग्नोमेंटरी आज मैं cover up करना है, ट्रिग्नोमेंटरी जितना भी हो पाएगा, हम उतना करेंगे, ज़्यादा बर्डन ने डालना पने हो, ठीक ना, ठीक अफिर ट्रिग्नोमेंटरी स्टार्ट करते हैं, तो भाई जब सबसे बड़ा जो जमेला होता है, वो एंगल में हो जाता है, मलब की, एंगल को ही बच्चे जान नहीं पाता है कि एंगल कैसे कैलकुलेट करना है, तो अब तक आपने जो एंगल की यूनिट पढ़ी है, वो सिर्फ ए की यूनिट आपने पढ़ी है, and that is degree, is it clear, but there is another unit of angle that is radians, तो आपने अभी तक शायद नहीं पढ़ी, कुछ बच्चे मैथ में पढ़ to know how to convert degree into radians and radians into degree, the reverse part of the problem, okay, तो हमें क्या करना है, हमें सिर्फ convergence सीखना है पहले, कि अगर angle degree में given है, तो how to convert it into radians, अगर angle radians में given है, how to convert it into degree part, great, ठीक है फिर, चलो जी स्टार्ट करते हैं, तो फिर मैंने बोला कि सर कैसे convert करेंगे, तो मैं आपको बोलता हूँ सीधी सीधी बात याद रखो, चुप-चाप जो बता रहा हूँ, वो सुनो, radian भी एक unit थी, degree भी एक unit थी, unit क्या होती है, unit होती है, किसी भी चीज़ को standard तरीका, उसको ना पने का, जैसे कि अगर मान लो कि मेरे पास कोई inch tape ना होता, मेरे पास कोई length वाली scale ना होती, और मुझे कोई मे कैसे measure करता उसको height को, या तो मैं अपने हाथ से measure करता है, या फिर मैं बोलता कि मैं इस बच्चे से double हूँ, इस बच्चे की height से double हूँ, ऐसे करके कुछ बोलता ना, तो unit actual में define करी हुई standard measurement quantities है, और कुछ नहीं है बस, तो उन्होंने बोला कि भाई, degree जो होता है, degree का नया न पाई तो आप पढ़ते हा रहे हो ना, बचपन से, what is pi, pi is actually 3.14 ना, वो ही है बस यह, 180 degree में कितने radians होता है, pi radians, तो मैंने बोला 1 degree में कितने होगे, तो आपने बोला, it is pi by 180 radians, yes, great, इसका मतलब 1 degree में इतने radians, तो अगर कोई पप से पूचे का 2 degree में कितने, तो आप बोल होगे, 3 से multiply कर दो, इसका मतलब मैं अगर आपको बोलू हूँ कि n degree में कितने radians, तो आप बोलो कि n into pi by 180 radians, सुन में आया, देखो ध्यान से, इसको एक बार अगर हम ध्यान से देखें, तो हमें पता लग रहा है, कभी भी अगर हमें कोई भी नंबर दिया जाए, वो डिग्री में दिया जाए, और how to, and then we have to convert it into radians, what we need to do is, we just have to product, we just have to multiply that number by pi by 180 factor, this factor will be multiplied by the number, and then we will get the result in radians, I don't know, जब भी हम radians में answer निकालते हैं, तो हम लोग pi को as a tc रखते हैं, pi की value लगाने के में जाद जारोत नहीं पड़ती, calculator में आप calculate करोगे तो answer pi में नहीं आदाव, calculator में pi की value लगा के बोलते हैं, ठीक है न, चलो फिर ठीक है, sir degree से हमें पता लगा sir degree से अगर radian में convert करना है, तो हमें चुपचाप multiply कर देना है उस number को into pi by 180 से, yes or no, great, चलो फिर question ले ले दे कोई भी, NCRT पता आपको, मैं आपको पता रहा हूँ, मैं question कहां से उठा रहा हूँ, NCRT class 11 mathematics, okay, chapter number 3, वो chapter पूरा trigonometry का chapter उसके पहली exercise में, कुछ ऐसी questions है, how to convert degree into radians and how to convert radians into degree, तो मैं आपको एक बार NCRT दिखा देता हूँ, NCRT कहां पर कैसे दिखा, NCRT कौन सी है मेरे पास, देखें फिर, great, चलो, degree आपको NCRT, तो भाई साब आपने, उन्होंने बोला है, find the radian measures corresponding to the following degree measures, यह सारे के सारे चारो जो questions है, इन चारो questions में बोला गया है, कि भई, इसको आपको radian, radian में convert करना है, okay, तो पहला question आसान दिख रहा होगा, third भी आसान पूरा दिख रहा होगा, फूर्थ भी आसान दिख रहा होगा, second question बहुत typical दिख रहा है, उसको मैं आपको बता हूँगा, कैसे उद्धा होगा, ठीक है, चलो फिर, पहले कोई भी question उठा लेते हैं, और कोई भी question को solve कर देंगा, करें फिर, चलो फिर, एक मिनट गई, तो मालों पहला question उठा लेते हैं, 25 degree को convert करते हैं, किस में है, 25 degree को हम लोग convert कर लेते हैं, radians में, चलो वई, तो मेरे पास है 25 degrees, प्रेट, इसको मैंने उठा लिया, चुक्चाप इसको लगा देते हैं, यहाँ पर, चलो यह आपको 25 degree, 25 degree कितने radians के कुवल होगा, आपको यह बताना है, कैसे बताओगे, सोचो एक बारग, मुझे पता solution इसका सब को आता लगब, कर सकते हो, फटा-फट कर लो, चलो मैं भी कर देता हूँ, फिर एक बार सोब फटा-फट, बता दू, चलो जी बता दो, क्या होगा 25 degree को गर रेडियम में convert करना है, तो 25 degree into pi by 180 कर दूगया, कर दो सर, चलो बाई, टेबल चला दूगया, फटा लो, फटा लो, इसमें कितनी पार चलता है, फटा लो, फटीन, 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 तो यह आंसर आ गया, फटीन, बस चुप चाप यहीं को यहीं पे छोड़ दो सको बस, इसे ज्यादा स्वाल मत करो कुछ भी, is it clear, clear sir, चलो फिर आगे बढ़े, दूसरा question उठा ले, 240 degree वाला, उठा लो sir, यह लो sir, उठा लिया जी, चलो फिर दूसरा देखो एक बार फट आफट, दूसरा question आ रहा है, screen पर आपकी देखो द्यांसर, आगया दूसरा question ठीक है, 240 degree को convert कर दें, 240 degree को किसम में multiply कर दू, pi by 180 में multiply कर दू, 6 cutable चल रहा है के दोनों में, 24, 40 आगया, 18, 0-0 cut गया, answer आगया, 4 pi by 3, समझ में आगया क्या भाई, आगया sir, चलो जी, third question भी करी लेता है, तुम्हारे लिए homework छोड़ता नहीं हो, कुछ भी आथा, लो ये भी उठा लिया मैंने, उठा लिया तो फिर क्या करूँ, आगया मैं वापस, दुबारा फिर paste कर दू क्या, कर दो, ये लो आगया फिर question आपकी screen पर, अब क्या करोगे बताओ, बोलो क्या करोगे, 500 degree दिख रहा है, दिख रहा है sir, ठीक है फिर, क्या करें 500 degree का, 500 degree into 5 by 180 again, चलो भाई, अच्छी बात है, किसका table चल रहा है, 0 स 0 तो काटी तो पहले, 2 का table चल रहा है 29 जा, 2 का 26 बार चल रहा है, आया ना, अब तो नहीं चलेगा कोई table, नहीं चल पाएगा sir, 26 by by 9 लिख दू बस, लिख दो sir, low answer आगे, क्या तीनो कोश्चन करवाए करभाए आप convert, करभाए अच्छी बात है, अगर आप तीनो कोश्चन को convert कर पाए, बहुत अच्छी बात है, अब मैं आपको जो बता रहा हूं जरा ध्यान सुनेंगे, कुछ जो हमारे टीपिकल, जो हमारे frequently used angles होते हैं, पहले उनको convert कर लेते हैं, थाकि हमें कुछ याद रहे, ठीक है न, तो एक छोटी से table बना लेते हैं, चोटी से table मनानी कोईश्च करते हैं एक बार, एक मिनट बाई, शाध कुछ प्राब्लम हो गई, वेटा, चलो फिर दिखरा है सबको, आते हैं वापस, तो भाई साब हमें क्या करना है, हमें चुपचाप यहां पर हम इधर लिखेंगे degree में कुछ angles, कुछ angles लिखेंगे ठीक है न, और फिर उसको radian में convert कर लेंगे, कर लें फिर, चलो जी मैं चुपचाप लिख रहा हूं, तो 0 radians ही आ जाएगा, यहां पर मैं एंगल लिख रहा हूं degree में, और यहां पर मैं एंगल लिख रहा हूं radians में, को दिक्कत चलो अच्छी बात है, उसके बाद बाद बाई standard angle जो होता है, 30 degree, 30 degree को क्या लिख होगे, पहले मुझे बता हूं, 30 degree को का radians में convert करोगे, 30 into pi by 180 करोगे, 30 का table कितनी बार चल रहा है, 6 times, yes or no, that will be pi by 6, 45 degree को क्या लिख होगे, pi by 4 लिख होगे, मैं जो जो बोलना हूं, उसको learn करना है आपको, stable को आपको learn करना है, बहुत जरूरी table है यह, 60 degree को आप क्या लिख होगे, pi by 3 लिख होगे, 90 degree का आप क्या लिख होगे, 180 का आदा तो 5 by 2, फिर 120 को क्या लिख होगे, it is 2 pi by 3, फिर, और कुछ angles लिख लेते हैं, चलो, फिर से मैं degree में लिखता हूँ, फिर से आप radian में लिखोगे, चलो, 150 degree को क्या लिखोगे बताओ, 150 degree 30 degree में 5 बार multiply करे तो, 150 degree बन जाएगा नहीं बन जाएगा, तो क्या इसको radian में लिखना हो, तो जो 30 degree में 5 की multiply करते हैं, yes, 5 pi by 6, 180 degree को आपको पता ही है, क्या लिखोगे बोलता है, pi radians, फिर और कुछ एंगल से 360 degree को क्या बोलता है, 2 pi, what is 720, it is, 720 is 4 pi, then, एक और एंगल होता है, 270 degree को क्या बोलेंगे बहले बताओ, चलो, convert कर लेते हैं, नहीं पता थो, 270 into pi by 180 कर लेते हैं, 0 से 0 पढ़ गया, 92 जा 93 जा, answer आ गया 3 pi by 2, तो भाई ये कुछ standard angles होगे, कुछ पहले 0 से लेके 90 तक के जो एंगल से वो तो तो तुम्हें at least याद होने ही चाहिए, ये सब याद तुम्हें होने चाहिए, तो you will say pi by 6, 60 degree you will say pi by 3, 90 degree you will say pi by 2, is it clear, so you must know how to convert degree into radians and you must know the values of the standard angles, that we have from 0 to 90, that is acute, that are acute, because they are frequently used angles, बार बार यूस होते हैं तो बार बार जरुरत पढ़ती है, radians में convert करने की, बार बार आप pi by 180 से multiply गर हो गेते हैं, मतलब ये बहुत time पी जाएगा आपका, is it clear, what you have to do is, simply, frequently used angles को याद करना है, कोई typical angle आजाए तो चुपचा pi by 180 से multiply कर दी नहीं है, तो answer आजाएगा, अच्छा सर, अब सर एक बार बताओ, वो जो question खतरनाक सा दीख रहा था, मैं NCRT में वो कैसे solve करेगे, करवाँगा उसको भी solve, don't worry, ठीक है ना, चलो, करते हैं उसको भी solve, सबसे पहले मुझे बताओ, कि अगर मैं पूछ हूँ आप से, कि भाई आपको पता है, 1 hour में कितने minutes होते हैं, हां, बोलो फटवर, 1 hour equals to how many minutes, तो आप बोलते, 1 hour equals to, 60 minutes, 1 minute equals to how many seconds, you will say it is, 60 seconds, great, अच्छा जी सर, ये बात तुम्हें पता लग गई, same जैसे, r होता है, वैसी ये degree होता है, degree की भी छोटी units होती है, मैं ऐसा बोल सकता हूं कि, 1 degree में 60 minutes होते हैं, 1 degree में कितने minutes होते हैं, 60 minutes, और 1 minute में, 60 seconds होते हैं, अगें, अब यहां पर degree और minute को, denote करने का method अलग, degree is denoted by this, this round shaped ball, okay, तो अगर मैं minute को denote कुर तो, I can write it as, 60 dash, 1 dash, 1 dash means, it is minutes, 10 minutes, और 1 minute equal to 60 seconds, and 60 seconds will be denoted by this double dash, तो मतलब degree की, मतलब degree वाली unit है न, उसकी 3 units है, जिसे meter के बाद centimeter, centimeter के बाद millimeter, वैसे ही आप सोचो, कि सबसे बड़ी unit degree, 1 degree में कितने minutes, 60 minutes, मतलब minute को dash से denote करोगे, 1 minute में कितने seconds, 60 seconds, मतलब seconds को आप 2 double dash से denote करोगे, तो यह होगे हमारी कुछ छोटी units है न, अच्छा जी, ठीक है सार, फिर अब question ले देते हैं फिर वो, question solve करके देखें फिर एक बार, कि कैसे कैसे होगा वो solve, चलो यह नहीं यह नहीं था वो, इसको delete कर देते हैं, इसको हटा देते हैं, ठीक है न, तो भाई आते हैं वापस उस question पर, यहां से देखो, चलो यह दिख रहा है आपको question, उठा लेते हैं यहां से फिर इसको, second question, minus 47 degree, 30 minutes, इसको उठाके solve कर देते हैं, चलो, दिख रहा question, इसको मैं convert करना है, किसमें radians मैं convert करना है, we have to convert this into radians, okay, great, how to convert, चलो जी, फिर देखते हैं कैसे convert करेंगे इसको, मैंने बुला, minus 47 degree, 30 minutes, खतरनाक question, खतरनाक तरीगा अपनाना पढ़ेगा, इसको solve करने के लिए, शो जी, 30 minutes का मतलब क्या हुआ सर, सर 60 minutes का मतलब तो एक degree होता है, 30 minutes का मतलब क्या होगा, क्या हाफ degree, कैसे बताओगे तुम लोग, बोल एक बर फट फट फट, is there any, is there any way, to do this, because अभी 30 minutes है, तो आपने अंदाजा लगा लिया कि it is half, अगर 25 होता तो फिर तुम लोग और अंदाजा नहीं लगा पते न, फिर का करते, तो इसको करने का तरीका होता है, अब इसको mixed fraction में लिख लीजिए, इसको लिख लीजिए, किसमें लिखना है पड़ेगा, mixed fraction, I will say, minus 47, 30 by 60, is the complete degree representation, मालब अब मैंने क्या गिया, minute को भी degree में convert कर दिया, मैंने इसको mixed fraction में लिख दियो, mixed fraction में कैसे लिखा बता हो जर एक बार, मैंने इसको लिखा, minus 47, 30 by 60 degree, clear अतनी बात, क्या मुझे पता है, 30 और 60 में table चलता है, 1 by 2 बार, तो मालब, minus 47, 1 by 2 degree, इसको completely degree में convert कर दिया, 47 into 2 कितना होता, I think it is 94, great, 94 plus 1, 95, I can say it is 9, minus 95 by 2 degree, can I convert it into radians, yes, now I can convert it into radians, how, I just have to multiply that term by, pi by 180, is it clear, now, what is simplest form of this complete term, is, we can say 505, 59 45, 53 15, 56 30, so it will be minus 19, pi by 72, that will be the radians, for the given angle, yes or no, तो यह convert करना है, थोड़ा थोड़ा, कैसे करना है, convert करना है, खतरना कुश्चन है, देखू जयान ज़े, करना क्या था, में पहले mix fraction में convert करना है उसको, completely degree में convert कर दो, और उसके बाद क्या करो उसके बाद फिर उसको, radians में convert कर दो, फिर देखें कि और कोई question है क्या हमारे बास चेक करें क्या चलो कर लेते check अभी चलो और कोई question है क्या नहीं ऐसा कोई खतरनाक सा question आपको दीख रहा है क्या नहीं दीख रहा ठीक है न चलो, फिर आपको degree से radian में convert करना आया? आया नहीं आया? मेरे इसाब से आई गया हुआ सबको है, ना? अगर सबको आगे है तो फिर जाता सोचने की बात नहीं है, आगे बढ़ने हुआ ठीक है? चलो. तो भाई, मुझे degree से radian में convert करना आ गया, सर आपने बोला था रेडियन से डिगरी में भी कनवट करना आना चाहिए यस बिल्गूल आना चाहिए तो रेडियन से डिगरी में कनवट करते हो तो there is nothing but what we have to do is we have to do the reverse process चलो reverse process क्या है सर रिवर्स प्रोसेस में आपको कुछ नहीं करना आपको जब भी रेडियन से डिगरी में जाना हो तो जैसे आप पहले multiply कर रहे थे पाई बाई 180 से इस बार multiply कर दो 180 बाई पाई से अच्छा सर ठीक है सर कैसे बताएं कोई भी question उठालो उसमें से क्या आपने टू-फट्री डिगरी को कर था फॉर पाई बाई थी आए था चलो मैंने बोला फॉर पाई बाई थ्री को माल लेते हैं डिगरी में कनवर्ट करना है हो मेरे डिगरी क्या करोगे सर आपने बताया कि जब भी रेडियंस को करना हो डिगरी में तो हमें मल्टिप्लाइ करना पड़ेगा 180 भाई से बिल्कुल सही बताया मैंने पाई से पाई खतम करतो 3 6 जाए 18 तो यहां सर फिर एंजी आटी से कर देता हूं मैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है देखो यहां से कर दू एंजी आटी जे लो अब यह जो कुश्चन्स है सब्सक्राइब करना आपको डिग्री में करना है माल लो पहला कुश्चन ले ले था हूं 11 भाई 16 खतरनाक लग रहा देखने में यस चलो फिल ले ले दें सको तो मैंने ले लिया पहला कुश्चन 11 भाई 16 यह लो भाई सब्सक्राइब करना है इसको चलो फिर कर देते हैं करवर्ट करना है चलो कर दो फिर कर दो फिर करवर्ट क्या करोगे है ह нем हम पहली बात जब भी आप को डिग्री में था इसको अऊपको यह में थो लगए ज्यान लुकि करता हूं चलौ 9 वार फूर फुरत फॉर्टी फाइव तो मेरे पास आँसर आ रहा है लगबग ध्यान चा देखो मेरे पास आंसर आटा 11,5 जा 55 11,4 जा 44 प्लस 5 49 495 बाइ 4 पाइ आ रहा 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 आंसर है ना मैं इसको यहां पर नहीं चोड़ सकता because I am converting it into degree so degree में एक अच्छा सा आंसर हमें चाहिए तो हम लोग क्या करेंगे पाइ की जगा 22 by 7 डग देंगे जो आप वैल्यू पढ़ते आ रहें बचपन से तो 4 into 22 by 7 ग्रेट अच्छा जी चलो फिर multiply कर लेते हैं फिर इसको कर लेंगे multiply लाइब 11 का टेबल तो नहीं चल रहा ना चल रहा है टेबल 11 का टेबल इसमें कितनी बार चल रहा है 11 फोर चा 44 11 फाइब 55 11 टूचर 22 तो भाई अब तो और कोई टेबल नहीं चल रहा ना नहीं 75 जा 35 7 फोर जा 28 प्लस 3 21 अपॉन एट तो यह आगया आंसर है ना अब इसको अठिए प्रेक्शन में आरिओ डिग्री नहीं न पिर कैसे को इसको अच्छे से करके डिग्री मीनट सेकंड सम्में बताना है कैसे करें भाई ध्यान से देखू मैंने जो तरीका सीख और मैंने जहीं से में करता आता हूं बच्पन से अबीशे ठीसमार खानी बनुगा बिल तो क्या मैं इसको लिख सकता हूं 39 इंटू 3 by 8 मैं यह मिक्स फ्रेक्शन में मैं इसको लिख जै 39 of 3 by 8 degrees yes or no yes sir sir आपने तो बोला था मिक्स फ्रेक्शन में डिग्री में लिख सकते हैं तो क्या इसको मिनिट पर भी कर सकते हैं यस बिलुकुल कर सकते हैं अब आपको क्या करना होता है ज्याहन से सुना अब आप 39 degrees को तो कर दोगे अलग और जो मिक्स फ्रेक्शन में लिखा हूँ चलो sir 45 को डिवाइड कर आप 2 से चलो वाई 2 टू जा 4 खदम 5 आगया 2 बन जा स्वरी स्वरी यस क्या मैं इसको ऐसा लिखता हूँ क्या 39 degrees 22 1 by 2 minutes अगें मिक्स फ्रेक्शन में अब क्या करूँ अब जो मिक्स फ्रेक्शन उसको अलग कर दू और बाकी को मिनट बना दू यस 39 degrees 22 minutes हाफ बचा जो उसको किसम मिल्टीप्ला कर दू साथ में क्योंकि एक मिनट में कितने seconds 60 seconds और इसको seconds बना दू यस ओना seconds को किस से दिनोट करते है डबल डैश तू का टेबल चल गया 30 बार और भाई पढ़िया आंसर आया अग्दाव थर्टी नाइन डिग्री 22 minutes 30 seconds इस इस माइ आंसर आयाव गवर्टे दिस 11 बाई 16 राडियंस इंटो डिग्री मिनट्स अं रेडियंस और सेकंट्स इस इट क्लियर टेवर्वन अल्ड टेक यो टाइम अराम से देखो पूरा सॉलीशन इंग बार वीडियो को रिवाइंड कर लो पूरा सॉलीशन दुबारा फिर देख लो अच्छे से सरीकलो इसको कोई भी जादा जल्दी बाजी नहीं करनी मैं बिलुकुल हरी में नहीं हूँ बहुत अराम से पढ़ाओंगा क्योंकि मुझे भी यह पूरा कोर्स बनाना तो फिर बाद में अगर मालो कोई भी डिफिकल्टी आते तो मैं अटलीस बोल सकता ना तुम्हें कि अपकी इस सेशन को वोच कर लो आपको समद में आ जाएगा है ना ठीक है फिर समद में आ गया चलो एक और कोश्चन लिड़े देखें ओर जान से देखो कोई और कोश्चन ले लेते हैं माइनसघर ली दूगा माइनस फॉर रेडियंस चलो वै बच्चे बोल रहे हैं यहीं ले ले लेते हैं प्रफट को है ग्रीज में法 रेलिया है माइनस फोर आ गया माइनस फोर रेडियन को कन्वर्ट करना है डीग्रीज में है कैसे करें इस बत्को ना बुला मैंनस फोर इन्टू 180 बई पाइं कर दोधिए डिया में ने तो मैंन पोर into 180 upon what is pi it is 22 by 7 2 2 4 211 yes or no मेरे साब से क्या अंसर आ रहा है ज्यांसा देखो minus 360 into 7 by 11 multiply कर लो उपर 7 0 0 7 6 4 2 4 is the carry 7 3 21 plus 4 25 माइनस का 2520 by 11 convert करते हैं अब इसको डिगरी में कैसे convert करना इसको डिगरी में क्योंकि fraction में तो क्या करना पड़ेगा डिवाइड करना पड़ेगा 11 से डिवाइड करते हैं 2520 चलो वाई 11 तू जा 22 तीन बचे 32 हो गए 11 तू जा 22 दस बचे 0 100 हो गया 11 9 जा 99 एक बचा कैसे लिखेंगे इसको मिक्स फ्रेक्शन में बताओ बच्पन से लिखते आ रहे हो आप लोग इसको मिक्स फ्रेक्शन में लिख सकते हैं गार च्चा बनाने के लिए क्या करूं को अच्छा ने लगारा मुझे क्या करूं कर दो back बाए सककते हो आप अच्छी बात पिर 60 को divide कर दूँ फिर 11 से वापस कर दो फिर 11 5 जा 55 क्या बचा 5 बचा क्या इसको लिख सकता हो minus 229 डिगरी को छेड़ो मत और इसको छोड़ो मत इसको क्या लिख हो गया पांच मिनट को 5 minutes and what is this it is 300 by 11 seconds अच्छा वाई seconds से छोटी unit तो आप जानते नहीं हो कोई तब क्या करोगे अब चुपचा आप जो answer है को उसको लिखना पड़ेगा आपको 27.27 तो मैं बोलूंगा माइनस का 229 डिगरी पांच मिनट और 27.27 seconds इस यूर आंसर और अगर अच्छा थोड़ा इसको अच्छा बनाना है तो फिर क्या लिख लो इसको मेरे साथ इसको 27 डिगरी सेकंड से लिख लो एप्रोक्सीमेड is it clear to everyone so that is how you can convert your radiance into degrees जाना सोचना नहीं है जादा अपने माइन में जादा confusion create नी करना है simple बात है याद रखेंगे how to convert degree into radiance multiply by pi by 180 how to convert radiance into degrees multiply by 180 by pi is it clear to everyone great ठीक है फिर अच्छी बात है यह मैं समझ में आ गया हमने convert कर लिया ठीक है बाई radiance angles की बाते पता लग गई अब आउं trigonometric ratios पर आ जाओं चलो सरा आ जाओ थे ठीक है बाई trigonometric ratios पर आ जाते हैं ठीक है माल लेते में बोलता हूं दे आर्ट इग्नोमेट्रीक रेश्यों तो भाई मैं ज्यादा थीसमार खान नहीं बनुँगा थीसमार खान मैं विल्ड बात बात यूज़ कर रहा था हूं इसलिए उसक्राओं है क्या बोलना चारा हूं तो भाई मैं सीदर सीदर बढ़ रहा हूं कि तो मैं ज्यादा hero नहीं बनूंगा यहां पर कोई-कोई ऐसा बोलता है न कि 10 का नाम पूरा नाम होते टेंजन टीके ना कोस का नाम पूरा नाम होते पोसाइन यह सब मुझे नहीं करना हो मैं तो सीधा-सीधा बता रहा हूँ तो मैं क्या-क्या होते है छे टिंग्नोमेट्रिक functions चलोगे पहला देखो पहला होता है sign पता है सबको दूसरा होता है cos yes तीसरा होता है 10 फिर होता है cot फिर होता है cosec और होता है sec इसमें ऐसा नहीं है कोई order है इस order में मैं लिख रहा हूँ इस order में होता है ऐसा कुछ नहीं है ठीके ना कोई भी order लिख रिखते है अब उसमें क गई बेना सिर्फ साइन लिख क्यों जाते हैं बस साइन लिख दिया थो भाई सब आपने ट्रिट्वनुएस्टा नहीं आएगा जब यहाँ पर अगल नहीं आएगा तब तक है अधूर आए कोई कानी नहीं है कोई मतलब नहीं है इसका फिर क्या मेरी बासमझ में आ रही है तो भी कभी मैं फॉर्मॉला पूछता हूं कि बताओ यार साइन आप इस एंगल विल भी तो मच्चे लिखते हैं साइन इकूल टू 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 बाई त्री और यह क्या हुआ भाई अपर तुमने ठीटा तो लगाया है यह न जो एंगल उसका उताओ आउसको आरग्यूमेंट बोलते हैं बाध मैं बताऊंगा वो सब छोड़ो कर पहले भी आता हूं मैं ट्रिग्नोमेट्रिक रेशो प्रेशो का मतलब आप सबने ट्रेंगल की फोर्म में पढ़ाओगा भी क्लास्टेंट में ट्रिग्नोमेट्रिक र बात करूँ कि कोई भी मेरे बास let triangle है right angle triangle की बात करता हूँ तो right angle triangle बना ले क्या हम चलो बनाई ले दें ठीकिल ना क्लियर है मान लेता है कोई भी ये ऐसा करके कोई भी triangle है okay this triangle में मालो मैं बूला कि लिए भी आपने थेटा here okay for this triangle you know that this for this angle theta this is called as the base this is called as perpendicular and this is hypotenuse yes or no so these three sides have different names base perpendicular and the hypotenuse so what we have is हमने एक शायद relation पड़ा था जिसमें हम लोग कुछ अलग अलग तरीके से अपने schools में बढ़ते हैं PBP PB गलत कर दिया ना PBP HHB पड़ा था ना हमने अच्छा जी फिर तुम लोग क्या लिखते थे इसके सामने उम्हें याद है उम्हें लोग इसके ऊपर लिखते थे साइन जे ऊस ओ नंू किया लिखते थे B के ऊपर कॉस इसके उपर 10 एसके उपर कॉसेख इसके ऊपर कॉसे आइक इसके ओपर y भे लिखते थे न यह याद करने तरीक था हमने बोला था कभी बेगर कोई साइन थेटा पूचे गा तो साइन थेटा का अंसर बताएंगे P by H एसो नो फिर कोई कॉसेक थेटा पूचे गा तो कॉसेक थेटा का अंसर बताएंगे ULTA H by P Great, what is P? P is perpendicular, what is B? B is base, what is H? H is hypotenuse, great, अच्छी बात है अच्छा जी, कॉस और सेक, चलो भाई, कॉस और सेक को लिपने, कॉस की वेल्यू, कॉस थेटा की वेल्यू, सिर्फ कॉस ने लिखना पहली बता रहा हूँ B by H, what is sec theta, H by B, great, what is 10 theta, perpendicular by base, what is cot theta, base by perpendicular नजल आ रहे हैं, आपको 6 trigonometric functions, ये 6 के 6 जो trigonometric functions आप पढ़ रहे हूँ, जलना ध्यान से देखो एक बार ये, ये, और ये, मैं आपको 3 trigonometric function दिखा चुका हूँ 1 is sin theta and cos theta, 1 is cos theta and sec theta, 1 is 10 theta and cos theta मैंने 3 को अलग अलग जगा पर क्यों लिखा है, तो कि मैं चाहता हूँ कि आप इसको ऐसी रटो, मैं चाहता हूँ कि आप समझो कि sin का उल्टा कौन होता है, sin का reciprocal कौन होता है, cos sec, cos का reciprocal कौन होता है, sec, और 10 का reciprocal कोन होता है कोट इसका मतलब अगर मैं 1 upon sin theta कहीं भी लिखता हूं तो can I write it as cosec theta yes if I write 1 upon 10 theta can I write it as cos theta yes and what is the value of 1 upon sec theta it will be cos theta because they all are reciprocal of each other so we have three different pairs let this is first pair this is second pair and this is third pair is it clear to everyone pairs पता लगे तो can I write the relations as first pair के लिए relation क्या रहेगा sin theta can be written as 1 by cosec theta is it clear yes sin theta can be written as 1 by cosec theta second relation can I write cos theta equal to 1 by sec theta or vice versa 1 upon sec theta equals 1 upon cos theta equal to sec theta and for the third one we can get 1 upon 10 theta equal to cot theta or we can say it in reverse form also 1 upon cot theta equal to 10 theta so we have these three different relations by these stenometric ratios and I have no doubt कि ये तीनों relation तो सबको याद होंगी और ये छे के छे सबको याद होने वाले होते हैं तो क्लास 10 में आप यही चीज़े होती है जो अच्छे से पढ़ते हो और इसका एक अच्छे ऐसे बोलता ने कुछ कुछ ऐसे ऐसे इसके नाम भी बना जाते है पंडित बाली प्रसाद हर हर बोला जाना ऐसे याद करने के तरीके होता है लग-लग अलग-लग क्लास में अलग-लग सिखा जाते हैं तो वह सब छोड़ दो मैं तो PBB-HHB याद रखता हूं बस सिदा सिदा ठीक है ठीक है ट्रेंगल में कोई दिक्कत नहीं इस एंगल फ्रिटा के लिए यह बेस है यह प्रपेंडिकुलर है और यह हाइपटनियूस है ठीक है आ आपने कुछ अलग-लग प्रोपरटीज भी पड़ी थी यहाद है बताऊ एक थी साइन स्कॉर थिटा प्लस कॉस स्कॉर थिटा एक उवल टू बढ़ा थाग्या याद आग्या? यह याद आग्या सबको एक पढ़ा था सक्कुर थिटा माइनस टैन स्कॉर थिटा इक वल और यार सर यह तो बड़ा था हमने वाक्य में याद आ गया अच्छी चीज है बहुत बढ़िया चीज है अच्छा बाई यह तीनों फिर तुम्हें याद होने चाहिए कभी भी ऐसा मन बोलना कि सर हम यह बूल वे बूल नहीं है तुम क्लियर है चलो याद होगे है मैं सर फिके सर याद कर लो इनको रिवाइस कर लो चुझा कभी बच्चों को मैं बतातों क्या रख लो इस चीज़ को क्लियर है बात चलो ग्रेट आगे बढ़ते है फिर अब तुमने कुछ एंगल्स की वेल्यू याद की थी याद है तुम्हें तो मैं यहाँ पर टेबल बनाऊंगा एक टेबल कैसे बनाएंगे सबसे पहले तो हमें एंगल्स रिख लेएं किन किन इंगल्स पर मैं अपनी जाच परताल करनी है बहुत अच्छी बात करनीया का ततरी डिगृ पर करनीया यस कोटीई पनीकट पर कर लेंगे है यसिक्साप ठाक है ऐस्ट्वीर में क्यों तो सब्सक्या प्रेंगे नोलों करेंगे और कि मालनस बंच यपने सब्सक्ता परेंगे रिक इपने टिंप्नमेट्रिक कई जाव भै तुम मान लेते हैं कि मैं ऐसे कुछ lines draw कर देता हूं यहां पर ठीक है ना पहली line में आ जाएगा sign गिर्टा दूसरी में आ जाएगा cos theta फिर आ जाएगा 10 theta फिर आ जाएगा cos theta फिर आ जाएगा cos theta और यह आ जाएगा सेक्टी डाया ना phase of lines में ड्रॉ कर लिए कोई दिक्कतिस में इन lines को थोड़ा आगे बढ़ाना पड़ेगा एंड जाएगा था ब्रॉ को थोड़ा सेक्टान घुले आपके सामने लिख देता हूं यह कुछ trigonometric functions जो हमारे पास है क्या क्या रहेंगे यहां भी एक लाइन ही ड्रॉप कर लेते हैं लोग पहले trigonometric function आपको पता है sign होता है दूसरा cause होता है मैं आगा आपको बता रहा हूं कि हम टेबल कैसे बनाते हैं हमें कुछ values याद रखनी पड़ती हैं कुछ values हम डिरेक्ली यहां पर लिख देते हैं किसे साइन थीटा की value याद रखो 0 से लेके 90 तक बाकी values मैं आपको बाद में बता हूं ठीके न माख चलो जी 0 1 by 2 1 by root 2 root 3 by 2 1 बस मैं बोल रहा हूं 5 value याद कर लो बस 5 value याद कर लो मैं कैसे याद रखता हूं पहले माँ आतको बता देता हूं सूरी मैं कैसे याद रखता हूं पहले माँ चलो बता देता हूं साइन थीटा की value मैं कभी भी एसे नहीं रटता thin 30 की 1 by 2 मुझे पता है कि पाच एंगल जो इंपोर्टेंट होते हैं वो कौन-कौन से होता है 0, 30, 45, 60, 90, right? okay, so what I do is, मैं A की लाइन में इसको रट लेता हूँ, पूरा, 0, 1 by 2, 1 by root 2, root 3 by 2, 1, अब उल्टा लिखते हैं इसको, इधर से लिखते हैं उल्टा, स्कॉर्स में क्या होता है, यहां पर 1, यहां पर root 3 by 2, यहां पर 1 by root 2, यहां पर 1 by 2, 0, आया नहीं समझ, उल्टा लिखते हैं बस, क्वार कुछ नहीं किया, साइन में जो थी वैल्यू, वो क्वास में उल्टी होगी, बस वार कुछ नहीं, सर आपने तो बताया था, साइन को उल्टा को सब्सक होता है, अरे भाई, रेसीप उकोल बताया था हूँ, मैं पासन में, सलो आगे बढ़ता है, टेन ठीटा, टेन ठीटा कैसे याद करें सर, तेन ठीटा को याद करने का तरीका बताता हूँ, जयान सुनस. अगर मैं यहां से देखू, जयान से देखू, विगॉट दिस वाइद वैली अफ 10 तिर्टाव इस दरेशो आफ साइन फिटा एंग और तो साइन फिटा को स्टिटा से डिवाइड करेंगे तो अंसर आजाएगा जेगा 05-1 क्या होता है 0 रॉट्ट Mixed रॉट्टário करेंगे तो यायोकर चैगा और वन अपॉन जीरो करेंगे तो फिर क्या है तो यह जोदो आगे बढ़ते लिए क्या आपने गुप मता था इस वह कड़ा होता है इस मय awareness program कर दो तो क्या करो में बाई-जीरो करोगे तो तो क्या आएगा Theme लूग host लेता जोने साथ न स्था अपने बता है उल्टा करेंगे तू बन जाएगा इसका उल्डाखारेंगे तू बन जाएगा इसका उल्टा करेंगे तो तू बन जाएगा किसका उल्टा करेंगे तो वन भाई-0 वालब इनिफिनिटियर वीर वडिए वल्ल आफ कॉसेक निचेता कॉसेक रिटा का उल्टा किसका रिसी कोलर साइन एनिफिनिटिटी वन अपन टू वनवाँ अपन टू करे मैं टू इनिफोकल टू जा रुट्टू रूप अपन का रहिः जा डाल के आपको टेवल यतल कर नहीं याद करने पड़ेगा किया याद करना पड़ेका स्री सैंट की वेल्व याद करने पड़ेगा कितनी फिर्फटर बेल्यू्स है क्या वह पांच वेल्यू सब्सक्राइब जीरो 30 डिग्री 45 डिग्री 60 डिग्री 90 डिग्री पे जीरो वन बाई टू बाई रूट टू रूट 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 त्री बाई टू अब यह टेबल जो है इधर से खाली पड़ी है फिलाल में इसको भड़ नी रहा इस टेबल को मैं बाद में भरवाऊंगो आपसे किसी चैप करता हूँ जीरो 90 डिग्री से आगे वाले एंगल की और फिजिक्स में तो 90 डिग्री से आगे वाले एंगल जाता है ठीके ना तो क्या करना पड़ेगा क्या करें सर बार बार सारी वेल्यूस को रटेंगे तो फिर तो दिक्कत हो जाएगी तो हम इसके लिए क्या करेंगे हम ग्वाड्रेंट थेहरी अच्छा जी क्वाड्रेंट थेहरी कैसी थेहरी आए Quadrant theory Quadrants है नाम समझ में आ रहा थोड़ह थोड़ा की 4 Quadrant होते है यस देरे रा 4 Quadrants सबसे पहले आप 4 Quadrant बनाऊ वो चार Quadrant आपको कुछ ऐसे नज़ा रहेंगे त्यामस देखना मेंट वेट वेट बिला दोगे पूरा डाग्राम ए अध़ी कर वेट आप अधा न वार पास चार ड्रहिंट न चार ग्रम लेता हूं कि तेर आर फ्र वाटरेंट्स और वो फ्र वाटरंट कौन-कौन से हैं पहला ति यह देख लेता है लोग यह ऐसे करें ट्रह ट्रह ठीक ना गुक्यूर। भील्ष पैज है इन चार चोट में कुछ बाते सीखरी है अब ज़रा वो बाते क्या होंगे हैं ज़रा ध्यान से सुनेगे बहुत इंपर्णन बाद बताने जा रहा हूं मैं क्या बोल रहा हूँ आपको की फिलाल आपको पता है कि हम हमेशा एंगल अपना यहां से विजर करते हैं यहां से यह एंगल ऐसे चलता रहता है बस हमेशा एंगल एंटीक लोग वाई चलता है यह बात ध्यान लखेंगे सब लोग गत्ति क्लोग वस्ट्क है अउमच सब्वाइल बात कि यहां पनकल कितना होने वाला जीरो डिंक्री यह पर जयागा नइनटेव यहां पर जाएका अनटेव य attack 1 अटेटेवरे यहांपर जाएका 20 40Г्री और यह जोडलो राइण में लिग लिए थे हैं 0 रीडियन ela अब क्या सीखाना चाहरे होगे मैं आपको कुछ सिखाना चाहरे हूं, यहां पे ना सब के सब कुछ कुछ डिफाइन करेगे, मैं एक वर्ड आपको बता रहा हूँ, उस वर्ड को आप प्लीज ध्यान लख खोगे, that word is, we can say it is X, A, C, T, S, लिखना कैसे है, उल्टा लिखना, ज्यान सुनना, 1st, 2nd, 3rd, 4th मत कर देना, उल्टा लिखना है, clockwise direction, A, C, T, S, मैं एक वर्ड लिखा, X, is it clear, okay, what does this abbreviation is, यह abbreviation आपको बता क्या रहा है, A, C, T, S, what is A, A is all, what is C, C is cos and sec, what is D, T is 10 and cot, what is S, S is sine and cos, चलोगा, अच्छा जी, O का मतलब, Paul, C का मतलब cos and sec, T का मतलब 10 and cot, S का मतलब sin and, cos sec, क्या मतार रहा है, भाई, इसका मतलब यह हुआ, कि यहाँ पे, इस वाले quadrant में, सब positive, इस वाले quadrant में, यह दोना positive, सिर्फ, इस वाले quadrant में, सिर्फ, यह दोना positive, और इस वाले quadrant में, सिर्फ, यह दोना positive, बाकी सब negative, अच्छा जी, ठीक है सर, यह भी हमने मान लिया, ठीक है, हमने यह भी रट लिया, आगे क्या करें, तो आगे तुम्हें करना क्या है, जर रध्यान सोगें, मैं फिलाल, एक red line खीचता हूं, जर रध्यान सोगा, तो मैं एक red line बना रहा हूं, और वो red line इसके ऊपर आगे, वासन में आ रही है, और एक मैं बना रहा हूं, yellow line, गाधर वन इस yellow line, ओके, यह yellow और red का मतलब क्या हुआ, what do you mean by red and yellow, जिस yellow color यहां पर represent कर रहा है, yellow color यहां पर represent कर रहा है, अच्छी line को, कौनजी line को, अच्छी line, वो red color यहां पर represent कर रहा है, यह यहां पर पापस देखते बार क्या बोला है, यहां पर दो line आपको दिखाई दे रही है, एक horizontal line, vertical line, बाने horizontal line को yellow color से denote कर दिया, और vertical line को, मैंने red color से denote कर दिया, red color represents danger line, and this horizontal yellow line represents the t9 why it is achieved її अट्षी क्यों बोला शको क्योंकि अची स्लिए है और गची लाइन के कुछ रूल्स है आपको रूल्स बताता हूं जान सुनताव एग अच्छी लाइन के रूल्स अच्छी लाइन बोलती है कि कभी भी अगर आप कोई भी अंगल निकाल रहे हो तो यू दॉन्ट हैंव फो चेंज यूर टीग्नोमेट्रिक फंक्शन मेंस साइं रिटने साइम कॉस्ट विल पिर डिटन पॉस थैंड बिल बिल इन स्कॉर 10 अच्छा उन विड रिटने स्कॉर 10 आंद सो ओन फोड पॉल तिग्नोमेट्रिक फंक्शन you don't need to change the trigonometric function अच्छा सर कि क्या बता रहे है तरह आप तो यह को रुपभ भी समझ में आएगा डेंजर लाइन के भी कुछ रूल्स हैं डेंजर लाइन क्या बोलते हैं जर ध्यान सुनता डेंजर लाइन ने बोला की there is a concept to change the trigonometric function उसने बोला अगर आप sign का function hard chose change रणाच चाते तो Import section में होगा और for sign में चेंज होगा अच्छा जी सरया अभी क्या बूल रहो है मैं क्या भी मनें बुला की मान लेते हैं में कोई value को जो टेबल पड़ी थे उस टेबल को हमने दूरा शूट जाए ना बीच में आप याद गोरो मैंने उस टेबल में बताया था आपको कि इस टेबल में 120 की वेल्यू भी निकाल है माल लो कि मुझे साइन 120 की वेल्यू निकाल हुआ साइन 120 डिग्री तो मुझे बताओ कि आप साइन 120 का ऐसे लिख सकते होगे साइन 90 प्लस 30 और साइन 180 माइनस 60 अच्छी बात है अच्छी बात है अच्छी बात है बहुत अच्छी बात है तो आप मुझे बताओ जब आपने इसको दो तरीके से रिप्रेजेंट किया 90 प्लस 30 एंट 180 मैनस 60 तो पहले रिप्रेजेंटेशन में साइन 90 प्लस 30 जब आपने रिप्रेजेंट किया इसमें आपने 90 को यूज करा और 90 कौन सी राइन पर है वर्टिकल पे या फिर साइन को चुपचाप कर दो कॉस्ट कर weiß में कर दिया जी मैने लिख दियाior past 30 क्लिंडिया 35 YoutLING को अटा दियाग मटाने के बाद क्वक्ति hina CELE करूंगा सब्सक्रण करूंड करूंगा सेकंड क्वाडरेट में साइन ये वाला जो साइन था ये पॉजिटिव है नेगिटिव है मैंने देखा साइन तो मेरा अंसर आगया प्लस कॉस्ट थर्टी एंड डाट विल इक्वल टू रूक 3 वाइडो क्या ये में अंने डिंजर लाइन से मैंने कैसे किया अब दूसरा दिखू बूसरा आपने लिखा साइन 180-60 इस बार आपने 180 का यूश किया ना वट इस मनेटी 180 is on the horizontal line and it is अच्छी लाइन अच्छी लाइन बोलते है कुछ भी चेंज करने की चुप चाप लिख दो साइन 60 क्या लिख दो साइन 60 180 कोटा दो अब चेक करो कि साइन ये जो साइन है ये सेकेंड कोडरेंड में पॉसरेटिव है नेगिटिव है पॉसरेटिव है तो आंसर आएगा प्लस साइन 60 देट इस रूट 3 by 2 बात कुछ कम समझ मेरे ही दोनों से आंसर सेम आ रहा है लेकिन तरीका अब अच्छी लाइन को इसको रहोगे कहीं बार आप बेंजर लाइन को इसको तो मैं आपको सजेशन देता हूं कि आप अच्छी लाइन को यूज़ को रहो कोई भी confusion नहीं जाएगा चलो एक और question करते है मार लो मैंने बोला कॉस 210 डिगरी की value निकालता है लेट कि निकाल सकते हैं कि तो मैंने बोला कि पहले इसको करते है लेट अच्छी लाइन से मैंने बोला क्या इसको मैं बोल सब्सक्ता हूं 180 तृ अच्छी लाइन को यूज़ किया जब ही मैं बात करूंगा तो मैं अच्छी लाइन को यूज़ करको मुझे इसकोChange करने की जरुक नहीं है मैं लिकूंगा तो क्या यहां पे चेक करो कौस्ट में था है क्या थर्ड पार्ट पॉस्टिव है क्या नहीं थार्ड दसिर्फ टेन पॉस्टी को शीव है तो कॉस्ट फॉस्ट नेगिटिव है तो मल्लव आएगा मेरा तो दूसरे से करते हैं इसको क्या मैं इसको ऐसे भी बोल सकता हूं क्या 270-60 यह सर बोल सकते हैं तो कॉस 270-60 में डिंजर लाइन उसकर रहा हूं तो को सको किसमें कनवर्ट कर दू साइन में और लिख दू साइन 60 तो मैंने चेक किया थर्ड क्वाडरेन में पोस्तो नेगिटीव है पोस्तो नेगिटीव है तो माइनस रिम्डू आ गया माइनस रूप्री वाइटी के आंसर सेम आया यह से तो ऐसे करके आप किसी भी एंगल की वेल्यू निकाल सकती हूं चेक करें एंजी आर्टी में बोलू आपके दो नो इस रूप्री वाइटी में चेक करते हैं कोई क्यों है कि हमारे पास तो भाई साब जान से देखो बहुत सारी थेयोरी तो यह ज़्यादा पढ़ने की जड़त निये खतरना खतरना कुछ गुश्चन्स दिये में आपको साइन 775 कॉसेक माइनस 1410 यह सब कुश्चन्स आपको दिये हुए है इन सब करवाऊंगों नेक्स विडियों अब है आपको बेसिक समझे में आ गया आज इसको बेसिक को पढ़ो जाके एक बार सच्छे से ट्राइ कर लो जो जो बैने बताया फिर मैं एक कुश्चन्स आपको करवाने वाला हूं कि बोसब कैसे हम हैंडल कर जबते हैं इस ट्लियर कि यस और नो अब तक के लिए थैंक्स और मैंने वार बार बार बोला है अगर आपको पोस को जाइन करना है यह मेरी सारी अपडेट्स चाहिए तो फिर चैनल को सब्स्राइब कर दो और बैल का बटन दबादो ठीक है न अच्छा एक और बात कि मैं होमवक भी समें पेस्ट करने वाला सब्सक्राइब करें अपको कुछन सारे करवाई चुका हूं को सब्सक्राइब अपने मन से दे रहा हूं वह बार कर देंगा था थैंक्यू